Hello guys, once again welcome to KV Academy in search of incredibles. This is the new video for channel और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारा जो OIL INDIA LIMITED 2023 का CHEMICAL OPERATOR का एग्जाम होने वाला है, उसका आपका मैं नया सीरीज स्टार्ट करने वाला था। तो ये जो न्यू सीरीज है ये आपका OIL INDIA LIMITED CHEMICAL OPERATOR 2.0 के नाम से स्टार्ट करने वाला हूँ, क्योंकि इससे पहले मैंने आपका एक सीरीज दे दिया है आपको, जो कि मैंने आपको कहा था इलेवन टू ट्वेल्व पार्ट से उसे आपको फॉलो करना है। लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाके देख सकते हैं, उसमें से बहुत सारा क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में फंसा भी था आपका। तो हमारा मेन अप्रोच क्या होता है इस एग्जाम को क्लियर करने का, बेस्ट NCERT क्वेश्चंस आपको देखना है और PREVIOUS YEAR QUESTIONS, क्योंकि आपके पास बेसिक टाइम नहीं है, कम से कम सोर्स रखना है, ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करना है आपका। चैप्टर वाइज बेसिक अप्रोच से लेकर हाई लेवल क्वेश्चंस तक हम जाएंगे इस सीरीज में। तो किस तरीके से ये होगा, तो सारा का कुछ, सारा कुछ आपका एमसीक्यू फॉर्म में होगा और पूरा का पूरा फ्री ऑफ कंटेंट होगा। जितने आपके दोस्त हैं सबको ये वीडियो शेयर कर लीजिए, क्योंकि फ्री ऑफ कंटेंट आपका एमसीक्यू होगा और यही मेरे लिए मोटिवेशन होगा जितना आप मेरा वीडियो देखते हैं। तो पूरा एमसीक्यू के फॉर्म में हम स्टार्ट करेंगे। और ये इससे पहले मैंने आपको एक वीडियो दिया था PREVIOUS YEAR QUESTIONS का, वो आपको आइडिया देने के लिए ये था कि इससे पहले OIL INDIA LIMITED का जो कंटेंट था वो 9 और 10 से भी पूछा जाता था, लेकिन अब आपका टोटली 11 12 कर दिया गया है। पूरा का पूरा जो भी क्वेश्चन आ रहा है सब 11 12 के सिलेबस से आ रहा है, 11 12 के पूरे सिलेबस से आ रहा है। और यहाँ पे आपका 9 10 से बहुत ही मामूली सा, मतलब एक दो क्वेश्चन आ गया तो आ गया, ठीक है। तो पूरा फिजिक्स केमिस्ट्री का आपको सिलेबस और मैथ्स का सिलेबस फॉलो करना है। तो यहाँ से आपका, बहुत लोग पूछ रहे हैं कि सर सिलेबस क्या होगा, तो OIL INDIA LIMITED अपना कोई सिलेबस नहीं देता, उसका जितना भी आपका फिजिक्स, ठीक है, उसने फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ मतलब PCM आपको अगर कह दिया तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ का जो भी आपका 11 और 12 का सिलेबस है, 11 और 12 का सिलेबस आपको यहाँ से क्या करना है, फॉलो करना होगा, क्योंकि उन्होंने बता दिया है कि ये PCM है। तो ये आपका फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ का सिलेबस फॉलो करना है आपको पूरा का पूरा। और कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स होंगे वो मैं आपको एक अलग से वीडियो बना के दे दूंगा। तो हम लोग कैसे इस सीरीज के थ्रू अच्छा स्कोर कर सकते हैं तो मैं आपको बता रहा हूँ, करने से नहीं होगा, आपको भी साथ में बहुत कुछ करना है मेरे साथ, क्योंकि इतना टाइम नहीं है हमारे पास। OIL INDIA LIMITED CHEMICAL OPERATOR का जो एग्जाम है, कंप्लीट सिलेबस का कवरेज हम कैसे कर सकते हैं, तो सबसे पहला काम आपको तो है कि आपने अगर 11 12 दिया है या थोड़ा मतलब बहुत दिन गैप हो गया है, मान लीजिए बहुत लोग ऐसे भी होंगे कि एक दो साल का गैप हो गया, कुछ नहीं करना है आपको, सिर्फ बुक उठाना है और NCERT बुक कुछ नहीं फॉलो करना, मैं पहले ही आपको कह रहा हूँ, NCERT बुक जो भी फॉलो करेगा उसके एग्जाम निकलेगा। तो NCERT बुक को आपको क्या करना है, बेसिक को आपको पढ़ते रहना है, ठीक है, बेसिक आपको पढ़ते रहना है और उस लेवल का क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगा कि आपको खुद ही आइडिया मिल जाएगा कि हम लोग बेसिक से हाई लेवल तक जाएंगे। लेकिन बेसिक से हाई लेवल जाने से ऐसा भी नहीं कि बस आपको क्वेश्चन रट लेना है, कुछ कुछ आपको क्वेश्चन समझ में तो आए जब मैं पढ़ा रहा हूँ, तो बेसिक से हाई लेवल जाने के लिए समझ में आना बहुत जरूरी है। तो आपको कुछ नहीं करना, बस आपको हल्का हल्का चैप्टर का एक ओवरव्यू अपने से भी लेना है, रीडिंग करते रहना है और एमसीक्यू क्वेश्चंस मैं जितना करा रहा हूँ वो आपको तो करते ही रहना है, और एमसीक्यू आपको भी कहीं से मिलता है तो एमसीक्यू ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो करना है, क्योंकि ज़्यादा समय हमारे पास नहीं है, ये एग्जाम जल्दी होगा तो ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा आपको। तो और किसी का बहुत अच्छा से NCERT हुआ हुआ है इलेवन ट्वेल्व में तो NCERT one liner questions को फॉलो कीजिए। PREVIOUS YEAR QUESTIONS का सीरीज मैं कराऊंगा, ये सब मेरे ऊपर छोड़ दीजिए। PREVIOUS YEAR QUESTIONS हो गया, NCERT one liner हो गया। आपका मेन मोटिव होना चाहिए कि आपको बेसिक लेवल का काम पूरा पूरा खुद से करना है, मतलब चैप्टर का एक ओवरव्यू आपको लेना है। और सिलेबस जो है आपका कंप्लीट जो सिलेबस है उसमें इंपॉर्टेंट चैप्टर्स क्या है वो मैं आपको एक वीडियो अलग से बना दूंगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही मुझे बताना था कि किस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे इस सीरीज को लेके और आपको भी क्या करना है मेरे साथ, ठीक है। और इस और लास्ट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज, प्रीवियस ईयर जो मैंने क्वेश्चंस आपको कराया था उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस मेरे सीरीज वन से फंसे थे, जो कि OIL INDIA LIMITED का मैंने सीरीज वन स्टार्ट किया था आज से एक साल पहले, तो वो भी कंटेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सीरीज वन के कंटेंट में कम से कम दस से बारह वीडियो होंगे आपके। तो इस सीरीज वन के क्वेश्चंस में जो मैं आपको कह रहा हूँ ना कि नाइन टेन के कुछ क्वेश्चंस आते हैं, थ्री टू फोर क्वेश्चंस हो सकते हैं, तो नाइन टेन के जो थ्री टू फोर क्वेश्चंस आते हैं वो आपको पूरा कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि स्टार्ट मैंने वहीं से किया था। उसके बाद इलेवन ट्वेल्व के भी बहुत ही बेस्ट क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में देखने को मिले। तो ये सारा चीज आपको पहले तो ये सीरीज वन कंप्लीट कर लेना है। लिंक आपका पूरी तरह डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जाके एक्सेस कर सकते हैं। उसके बाद आपका आई बटन में भी मैंने इसे प्लेस कर दिया है। जैसे आपका ये कंप्लीट हो जाता है उसके बाद अपना NCERT रीडिंग स्टार्ट कर दीजिए और मेरा सीरीज फॉलो कीजिए। Thank you very much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। ज़्यादा से ज़्यादा अपना कमेंट दीजिए कि कैसा लगा आपको ये स्ट्रेटेजी, और ये न्यू सीरीज मैं जल्दी आपके लिए स्टार्ट करने जा रहा हूँ।